वेल दोस्तों आज हम आपको बताने ज़ा रहे हैं मिथुन दा और स्ट्री देवी की लव स्टोरी के बारे में बॉलिवुड में मिथुन चकरवर्ती का नाम एक एक्षिन और रोमेंटिक हीरो के रूप में दर्ज है फिल्मों में तो वो आज भी सक्रिये हैं मगर अब वो अधिकतर साइड रोल्स या फिर कॉमेडी रोल्स में ही नजर आते हैं असी के दशक में में स्ट्रीप सिनेमा में मिथुन दाक का दबदबा था कई एक्टर संग उनके रोमांस के भी चर्चे थे इसमें से एक नाम है श्री देवी का श्री देवी संग मिथुन चकरवर्ती का रोमांस खूब चर्चा में था मगर दोनों का रिष्टा कभी मुकमल नहीं हो सका वेल आप सभी को बता दें किस्सा शुरू होता है मिथुन चकरवर्ती की पतनी योगिता बाली से मिथुन ने शादी करने से पहले योगिता बाली ने किशोर कुमार की पतनी थी मगर ये शादी ज्यादा दिनों तक नहीं चिल लई दोनों की उम्र 24 साल का फांसला था किशोर सिद नाता तोड़ने के बाद योगिता बाली को मिथुन चकरवर्ती से प्यार हुआ और दोनों ने शादी कर ली साल 1980 में दोनों ने शादी की इसके बाद तब तक सब कुछ ठीक चल रहा था जब तक मिथुन चकरवर्ती के जीवन में श्री देवी की एंट्री नहीं हुई थी असी के दशक की शुरुआख में दोनों के बीच प्यार बढ़ने लगा कई रिपोर्ट्स में तो ये भी माना जाता था कि श्री देवी और मिथुन चकरवर्ती ने चुपके से शादी भी कर ली थी मगर दोनों का रिष्टा लंबा नहीं चल पाया वजा रही मिथुन चकरवर्ती की पंतनी योगिता बाली ये किसी भी कीमत पर मिथुन संग अपनी शादी तोड़ना नहीं चाहती थी मिथुन की शादी की खबर सुनते ही योगिता बाली ने सुसाइट की कोशिश की थी इसके बाद मिथुन ने श्री देवी का साथ छोड़ दिया था चलिए अब बात करते हैं मिथुन की करियर की मिथुन चकरवर्ती का जनम 16 जून 1992 को हुआ था उन्होंने 1976 में आई बंगाले फिल्म रिग्याप से अपने करियर की शुरुआत की अपनी पहली ही फिल्म के लिए एक्टर को नैशनल अवोर्ट से सम्मानित किया गया मगर उन्हें शौरत मिलनी शुरू हो गई असी का तशक शुरू होने के बाद से डिस्कोड डांसर ने उन्हें सूपरस्टार बना दिया वे हर साल दस के करीब फिल्म में करते थे और ये सिंसिला सालों तक चलता रहा और आज भी उनकी एक्टिंग का कोई जवाब नहीं है ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहे नेक्सने लाइफ एक्टिंग के लिए नाइट ने लाइफ एक्टिंग के लिए प्रॉट्ट पार्मों पार्मों प्रॉट्स